Hi friends, welcome back to Udcra Prediction. आज जो मैच हम कवर करने वाले हैं वो है पाकिस्तान सुपर लीग का अगला match between Peshawar Zalmi and Multan Sultans. दोस्तों, पॉइंट्स टेबल पे अगर आप नज़र डालेंगे तो आपको समझ में आएगा एग्जैक्ट क्या पोजीशन है दोनों टीम्स की। आप देख रहे हैं मुल्तान सुल्तान थर्ड पोजीशन पे हैं और Peshawar Zalmi फोर्थ पोजीशन पे है। मुल्तान सुल्तान के भी आठ पॉइंट हैं, Peshawar Zalmi के भी आठ पॉइंट्स हैं, बट मुल्तान सुल्तान्स का जो नेट रन रेट है वो थोड़ा बेटर है, इसलिए वो थर्ड पे हैं। और इस मैच की बात की जाए तो Peshawar Zalmi के लिए जीतना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इनफैक्ट जो भी दोनों में से ये मैच जीतेगा उसका क्वालिफिकेशन कंफर्म्ड हो जाएगा टॉप फोर के लिए, ठीक है। और जो मैच हारेगा उसे अपना बचा हुआ आखिरी मैच जीतना पड़ेगा क्वालिफाई करने के लिए। और अगर वो ऐसा नहीं कर पाता है और क्वेटा ग्लैडिएटर्स अपना लास्ट मैच जीत जाते हैं, then run rate देखा जाएगा, नेट रन रेट, और फिर उन दोनों में से फोर्थ स्पॉट का फाइनल पोजीशन पता लगेगी। तो ये मैच काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोनों टीम्स के लिए। दोनों टीम्स की फॉर्म की बात की जाए तो पहले मुल्तान सुल्तान की बात कर लेते हैं। आप देख सकते हैं लास्ट के तीन मैच ये हार कर आ रहे हैं, तो फॉर्म काफ़ी ख़राब है इनका और बिल्कुल भी एक्सपेक्टेड नहीं था, because उससे पहले ये बहुत ही शानदार फॉर्म में थे। बस पहला मैच हारे थे ये, वो भी एक रन से हारे थे, उसके बाद इन्होंने सब मैचेस जीते हैं। लास्ट के तीन मैचेस से ये लगातार हार रहे हैं, एक डिप इन फॉर्म आया है इनका, तो ये इनके लिए कंसर्न है। नेक्स्ट बात करें Peshawar Zalmi की, तो आप देख सकते हैं लास्ट मैच ये हार गए आठ विकेट से, जो कि एक अनएक्सपेक्टेड हार थी। एक आप कह सकते हैं एक्स्ट्राऑर्डिनरी इनिंग्स एक बैट्समैन ने खेली, जो कि जेसन रॉय थे। 145 रन बनाया उन्होंने, जिसकी वजह से Peshawar Zalmi ये मैच हारे। अदरवाइज़ Peshawar Zalmi ये मैच नहीं हारते और एज सच उन्होंने कोई ख़राब नहीं खेला। तो आप देख सकते हैं तीनों मैचेस में लास्ट के दो जीते हैं, एक हारा है, बट परफॉर्मेंसेस तीनों में अच्छे हैं। तो फॉर्म क्लियरली Peshawar Zalmi का ज़्यादा बेटर है अगर कंपेयर किया जाए तो। तो दोस्तों, सबसे पहले हम इम्पॉर्टेंट प्लेयर्स मार्क कर लेते हैं दोनों Team से, कौन-कौन से प्लेयर्स इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, और फिर उनमें से हम कोई ग्यारह प्लेयर सेलेक्ट करने वाले हैं, ठीक है। अगर हम विकेट कीपरिंग सेक्शन में आएँ तो सबसे पहले आपको दिख रहे हैं मोहम्मद रिजवान, जिनका सिलेक्शन परसेंटेज ऑलमोस्ट 97% है, तो ऑब्वियसली ये इंपॉर्टेंट प्लेयर्स में ही आएंगे, ठीक है। तो चलिए पहले मुल्तान सुल्तान का फ़िल्टर लगा लेते हैं और इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर्स देख लेते हैं। तो सबसे पहले आ गए रिजवान। रिजवान के बाद अगर हम बात करें तो आपको बैटिंग सेक्शन में दिखाई देंगे शान मसूद। शान मसूद की बात की जाए तो इनका परफॉर्मेंस अच्छा है, इन फॉर्म ही बोला जाएगा इनको, इंपॉर्टेंट प्लेयर्स में रहेंगे ये, because लास्ट के तीन मैचेस में से दो मैचेस में इन्होंने ओके ओके खेला है। लास्ट मैच में परफॉर्मेंस अच्छा था इनका, उससे पहले भी ठीक ठाक पॉइंट्स देकर गए थे, तो I think थोड़ा सा इन फॉर्म भी आ रहे हैं। रायली रोजू की बात की जाए तो लास्ट के तीन मैचेस से इनका कोई भी परफॉर्मेंस नहीं आया है। अगर हम यहाँ पर भी नज़र डालेंगे तो आपको दिखेगा कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है लास्ट के तीन मैचेस में, तो इनको मैं थोड़ा अभी इस सेक्शन से आउट रख रहा हूँ, ठीक है। नेक्स्ट टिम डेविड नहीं खेल रहे हैं, कैरन पोलार्ड भी कुछ श्योर नहीं है स्टार्ट करेंगे या नहीं करेंगे। लास्ट मैच में ना तो बैटिंग आई ना बॉलिंग I, but उससे पहले इन्होंने अच्छा परफॉर्म किया था। देखिए इनका ऐसा है, अगर ये बॉलिंग कराते हैं तो तो ये अच्छे पिक हो जाते हैं, बट अगर ये बॉलिंग नहीं कराते हैं तो फिर इनसे ज़्यादा आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते क्योंकि बैटिंग ऑर्डर काफ़ी लो है, ठीक है। मिलर स्टार्ट नहीं कर रहे हैं क्योंकि ये साउथ अफ्रीका चले गए हैं, ठीक है। ऑलराउंडर सेक्शन में अगर हम आते हैं तो आपको दिखेंगे अनवर अली, जो कि बहुत ही शानदार फॉर्म में है। लास्ट थ्री मैचेस में इनके परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छे रहे हैं, आप देख सकते हैं, तो ये बिल्कुल हमारे इंपॉर्टेंट प्लेयर्स के सेक्शन में रहेंगे। Then Khushdil Shah last match में नहीं खिलाया इनको, उससे पहले भी इनका परफॉर्मेंस कुछ खास नहीं था, तो इनको अभी हम नहीं सेलेक्ट करेंगे। कार्लोस ब्रैथवेट के साथ भी सेम है, लास्ट के दो मैचेस में नहीं खिलाया गया है, I think ये भी चले गए हैं साउथ अफ्रीका टेस्ट सीरीज़ के लिए। Then आगे के दोनों को चांस नहीं मिलने वाला आज के मैच में। बॉलिंग सेक्शन में हम आते हैं तो एहसानुल्लाह शानदार फॉर्म में है, I think tournament के बेस्ट बॉलर्स में से हैं ये, टॉप विकेट टेकर हैं, तो ये भी इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की लिस्ट में आएंगे from Multan Sultan. Then Abbas Afridi की बात की जाए तो अच्छे प्लेयर हैं, बट थोड़ा सा आप कह सकते हैं मिक्स्ड फॉर्म है, बट स्टिल मैं इनको इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की फॉर्म में रखूँगा क्योंकि इनका फॉर्म ठीक है और ये एक विकेट टेकर हैं, डेथ में बॉलिंग कराते हैं तो इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। Then Usman Mir की बात की जाए तो इनके भी परफॉर्मेंसेस अच्छे रहे हैं इस सीज़न, तो इनको भी मैं इंपॉर्टेंट प्लेयर की लिस्ट में रखूँगा। Then Ilyas last match में बहुत पिटाई हुई इनकी, तो इनको मैं कुछ खास अभी नहीं कंसिडर कर रहा हूँ। तो ये जो छः प्लेयर हैं ये मेरे हिसाब से इम्पॉर्टेंट हैं फ्रॉम मुल्तान सुल्तान, ठीक है। तो एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लेते हैं। ये हो गए हमारे important players from Multan Sultan, ठीक है। नेक्स्ट अब हम बात करेंगे Peshawar Zalmi की, ठीक है। तो एक बार सेक्शन को क्लियर कर लेते हैं, Peshawar Zalmi का फ़िल्टर लगाते हैं, विकेट कीपिंग सेक्शन में आते हैं। सबसे पहले आपको दिखेंगे मोहम्मद हारिस, जो कि लास्ट के तीन मैचेस से कुछ भी नहीं कर पाए हैं, कुछ खास खास परफॉर्मेंसेज नहीं हैं इनके, ठीक है। और I think अब विकेट कीपरिंग भी हसीबुल्ला कर रहे हैं, तो ये विकेट कीपरिंग से भी पॉइंट नहीं दे रहे हैं, तो अभी मैं इनको इंपॉर्टेंट प्लेयर्स के फॉर्म में नहीं रख रहा हूँ, ठीक है। नेक्स्ट आपको दिख रहे हैं हसीबुल्ला, इनका सिलेक्शन परसेंटेज काफ़ी कम है, बट मैं इनको इंपॉर्टेंट प्लेयर्स के सेक्शन में रखूँगा because इनके परफॉर्मेंसेज अच्छे हैं और विकेट कीपरिंग से भी अच्छे पॉइंट्स दे रहे हैं, ठीक है। Then आते हैं बैटिंग सेक्शन में। सबसे पहले आपको दिखेंगे कैडमोर। कैडमोर की बात की जाए तो अच्छे फॉर्म में है, काफ़ी अच्छे फॉर्म में है और तेज़ी से रन बनाते हैं, तो और इम्पैक्ट प्लेयर हैं, कभी भी इम्पैक्ट डाल सकते हैं। और रावलपिंडी की पिच अभी तक बैटिंग फ्रेंडली रही है, तो इनको ड्रॉप करना बहुत ज़्यादा रिस्की रहेगा, तो एटलीस्ट ये हमारे इंपॉर्टेंट प्लेयर्स के सेक्शन में तो रहेंगे ही रहेंगे। कैडमोर के बाद बात करें तो आपको दिख रहे हैं सबसे ऊपर बाबर आजम, ये भी अच्छे फॉर्म में है। लास्ट मैच में इन्होंने सेंचुरी मारी, वो बात अलग है, ये मैच हार गए, तो हमारे इंपॉर्टेंट प्लेयर्स में तो ये रहने ही वाले हैं एट एनी कॉस्ट, ठीक है। Then Sam Ayub, last के दो मैचेस से क्या परफॉर्मेंस रहा है इस बंदे का, बहुत ही शानदार इनिंग्स खेली है, तो डेफिनेटली इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की लिस्ट में रहेंगे ये। रॉवमन पॉवल की बात की जाए तो इनको भी मैं अपने इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की लिस्ट में रखूँगा, because इनका भी फॉर्म कुछ ख़राब नहीं है। सिलेक्शन परसेंटेज पे आप मत जाइए, फॉर्म अच्छा है और इम्पैक्ट प्लेयर है ये, ठीक है। नेक्स्ट आपको दिख रहे हैं उमर ज़ाई, अगेन इनका परफॉर्मेंसेस भी काफ़ी अच्छे रहे हैं। अगर आप लास्ट मैच को छोड़ दें तो उससे पहले दोनों मैचेस में इनके परफॉर्मेंसेस अच्छे रहे हैं, ठीक है। तो ये भी मेरे इनफॉर्म इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की लिस्ट में रहेंगे। देन आपको दिख रहे हैं आमिर जमाल। आमिर जमाल की बात की जाए तो आप देख सकते हैं लास्ट मैच को अगर आप छोड़ दें तो उससे पहले दो मैचेस में ठीक ठीक परफॉर्मेंस रहा है। कराची के खिलाफ तो काफ़ी अच्छा रहा था, तीन विकेट लिए थे इन्होंने, और लाहौर के खिलाफ भी आई थिंक बैटिंग तो उतनी नहीं आई थी बट एक विकेट लेकर गए थे, तो इनको भी मैं इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की लिस्ट में रखूँगा, ठीक है। नीशम को स्टार्ट नहीं मिल रहा है, शनाका को स्टार्ट नहीं मिल रहा है, शाकिब बांग्लादेश चले गए हैं इंग्लैंड सीरीज़ के लिए। देन उस्मान कादिर को भी स्टार्ट नहीं मिल रहा है लास्ट के तीन चार मैचेस से, तो इनको भी अभी हम कंसिडर नहीं कर रहे हैं। मुजीब का अनअवेलेबल दिखा रहा है but I am not sure कि इन्हें स्टार्ट मिलेगा या नहीं मिलेगा। अगर मिलता है तो ये डेफिनेटली इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की लिस्ट में होंगे और इनफैक्ट मेरी Team में भी ये रहेंगे, because because जो अपना मुल्तान सुल्तान से हैं इनके पास लेफ्ट हैंडर्स बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है। तो मुजीब डेफिनेटली काम आ सकते हैं, बट अनअवेलेबल दिखा रहा है तो मोस्टली स्टार्ट नहीं करना चाहिए, ठीक है। उसके बाद वहाब रियाज डेफिनेटली लास्ट के दो मैचेस से तो बहुत ही शानदार बॉलिंग कराई है। लास्ट के मैच में भी जहां सब पिट रहे थे, अगर आप इनका इकोनॉमी देखेंगे तो काफ़ी बेटर था बाकियों से, और उससे पिछले मैच में तो चार ओवर में सत्रह रन देके तीन विकेट लिए थे, लग रहा था कि पुराने वहाब रियाज दिख रहे हैं। तो इनको तो बिल्कुल मैं इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की फॉर्म उसमें रखूँगा सेक्शन में, ठीक है। तो ये प्लेयर्स हमारे हैं फ्रॉम पेशावर ज़ालमी, इसका भी एक स्क्रीनशॉट ले लेते हैं, ठीक है। तो अब देख लेते हैं हमारे पास टोटल कितने प्लेयर्स हो गए मिला के। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं फ्रॉम मुल्तान सुल्तान छः प्लेयर्स इंपॉर्टेंट हमने मार्क किए हैं एंड फ्रॉम Peshawar Zalmi हमने आठ प्लेयर्स इंपॉर्टेंट मार्क किए हैं। तो टोटल चौदह प्लेयर्स हो गए। इन चौदह में से हमें ग्यारह प्लेयर्स पिक करने हैं, ठीक है। तो हम एक एक करके एलिमिनेशन के तरीके से प्लेयर्स सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। सबसे पहले आपको दिख रहे हैं फ्रॉम Peshawar Zalmi हसीबुल्ला, ठीक है। अब हसीबुल्ला के बारे में बात कर लेते हैं कि ये कौन सी पोजीशन पे आएंगे, क्या ये करेंगे, ठीक है। लास्ट मैच का परफॉर्मेंस की बात करें अगर हम हसीबुल्ला की तो आप देख सकते हैं इनकी बैटिंग तो आई नहीं, ठीक है, और विकेट कीपरिंग से भी ये कुछ खास पॉइंट नहीं दे पाए क्योंकि कुछ विकेट ही नहीं गिरे, ठीक है, सिर्फ दो विकेट गिरे, तो ऑब्वियसली हम इसमें ज़्यादा नहीं जाएंगे। इससे पिछला मैच देखते हैं जो Peshawar Zalmi ने खेला था वो था अगेंस्ट लाहौर कलंदर्स। इसमें देखते हैं क्या परफॉर्मेंस रहा हसीबुल्लाह का। आप देख सकते हैं बैटिंग करने आए थे ये सिक्स्थ पोजीशन पे, तो I think थोड़ा सा लो है बैटिंग ऑर्डर, बैटिंग आने के चांसेस कम है because pitches काफ़ी अच्छी हैं बैटिंग के लिए, तो थोड़ा बैटिंग से इन्हें पिक करना थोड़ा रिस्की हो सकता है। बट अगर आप विकेट कीपरिंग की बात करें तो आप देख सकते हैं इस मैच में ये एक दो तीन चार चार कैचेस लेकर गए और एक रन आउट, ठीक है। तो आराम से आपको ये I think चालीस पॉइंट्स दे गए सिर्फ विकेट कीपरिंग से, ठीक है। तो उतने ख़राब ऑप्शन नहीं है, स्पेशली अगर इनकी पहली बैटिंग आती है तो, ठीक है। अगर पहली बैटिंग आएगी Peshawar Zalmi की तो हम इन्हें पिक कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी के लिए हम इनको पिक नहीं कर रहे हैं, बट ये हमारी कंसिडरेशन में रहेंगे, ठीक है। नेक्स्ट आपको दिख रहे हैं बाबर आजम। देखिए बाबर आजम की फॉर्म बहुत ही शानदार है, ठीक है। परफॉर्मेंसेस भी इनके अच्छे हैं, लास्ट मैच में सेंचुरी मारी है, तो I think इनको तो हमें पिक करके चलना ही चाहिए, ठीक है। तो हम पिक कर लेते हैं बाबर आजम को सबसे पहले फ्रॉम Peshawar Zalmi. नेक्स्ट आपको दिख रहे हैं कॉलर कैडमोर। कॉलर कैडमोर का मैंने आपको बता दिया, परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है, इम्पैक्ट प्लेयर है, ठीक है। बैटिंग पोजीशन भी इनकी ठीक है। I think ये टू डाउन आएंगे और टू डाउन जो बैटिंग पोजीशन होती है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है टी ट्वेंटी में, because ये ऐसे टाइम पे आ सकते हैं अगर ऊपर के बैट्समैन अच्छा खेल भी जाते हैं तो जब हिटिंग करनी होती है और ऐसे ही गेम के लिए जाने जाते हैं। तो I think collar Cadmore को भी पिक करना बहुत ज़रूरी है, इनको हम ड्रॉप नहीं करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो आपको दिख रहे हैं रॉबमन पॉवल। रॉबमन पॉवल की बात की जाए तो इनकी जो बैटिंग पोजीशन है वो है नंबर फाइव, ठीक है। अगर देखिए अगर सैम अयूब और बाबर आजम दोबारा से ऐसी शानदार इनिंग खेल गए, ठीक है, तो तो पॉवल को लेना रिस्की है because ये बॉलिंग भी नहीं कराते हैं। बट अगर कोई भी जल्दी विकेट गिर गया, ठीक है, जो कि हो सकता है, ठीक है। सैम अयूब देखिए दो मैचेस से तो अच्छा खेल रहे हैं, बट फिर भी मैं इतना ज़्यादा ट्रस्ट इन पर नहीं करूँगा, अभी यंगस्टर हैं, गलती कर सकते हैं, ठीक है। तो I think Powell को लेके चलना एक सेफ बेट रहेगा। थोड़ा सा रिस्की हो सकता है कि भाई ऊपर के बैट्समैन ज़्यादा अच्छा खेल जाएँ तो बात अलग है, but still I think Powell को हमें लेके चलना चाहिए। मैं इन्हें अपनी Team में रख रहा हूँ, ठीक है। नेक्स्ट आप बात करें तो आपको दिख रहे हैं सैम अयूब। जैसा कि मैंने कहा सैम अयूब पे मैं अभी उतना भरोसा नहीं कर पा रहा हूँ, ठीक है। बट अगर हमें इन्हें पिक करना है तो फिर हमें एक रिस्क लेना पड़ेगा फ्रॉम मुल्तान सुल्तान, वो ये कि हमें एक उनका बैट्समैन कम पिक करना होगा, ठीक है। तो चलिए अभी के लिए हम इन्हें पिक करके चलते हैं अपनी Team में, ठीक है। तो ये चार प्लेयर हमारी Team में आ गए। नेक्स्ट हैं उमर ज़ाई। उमर ज़ाई का मैंने आपको बता दिया, विकेट टेकर हैं, ठीक है, डेथ में बॉलिंग कराएंगे और बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, अच्छी फॉर्म है, इनको भी मैं बिल्कुल ड्रॉप नहीं करने वाला हूँ, ये आपको अच्छे पॉइंट्स देके जाते ही जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आपको दिख रहे हैं आमिर जमाल। आमिर जमाल देखिए इस अटैक का मेन पार्ट है, चार ओवर कराएंगे और ये बैटिंग से भी अच्छी हिटिंग कर लेते हैं। तो इन केस ऐसा होता है कि भाई कोलैप्स होता है तो ये एंड में आके अच्छे रन बना के जा सकते हैं, तो इसलिए मैं इनको भी पिक करने वाला हूँ अपनी Team में, ठीक है। नेक्स्ट आपको दिख रहे हैं वहाब रियाज, इनको मैं बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं करूँगा, हंड्रेड परसेंट मेरी Team में रहेंगे, बहुत ही अच्छे फॉर्म में हैं और जब ये फॉर्म में आते हैं तो इनसे ख़तरनाक बॉलर कोई नहीं है वर्ल्ड क्रिकेट में। थोड़ा सा एज हो गई है इसलिए थोड़ा सा आप कह सकते हैं माइल्ड हो गए हैं, बट स्टिल एक विकेट भी अगर इन्हें मिलता है तो एकदम ये फॉर्म में आ जाते हैं, ठीक है। तो ये सात प्लेयर मैं अपनी Team में अभी के लिए लेके चल रहा हूँ फ्रॉम Peshawar Zalmi, ठीक है। तो अब बचे चार प्लेयर जो कि हम मुल्तान से पिक करेंगे। तो एक बार मुल्तान की लिस्ट खोल लेते हैं, ठीक है। तो मुल्तान में सबसे ऊपर आपको दिख रहे हैं रिजवान, जो कि अनड्रॉपेबल है, इनको ड्रॉप नहीं करना है, खासकर जब इंपॉर्टेंट मैचेस आते हैं तो ये अच्छा परफॉर्म करते ही करते हैं, ठीक है। तो इनको ड्रॉप नहीं करके चलना है। और दूसरा हम नीचे आए तो आपको दिखेंगे शान मसूद। शान मसूद की बात की जाए तो देखिए मैं इन पे ज़्यादा भरोसा तो नहीं करता, ठीक है, क्योंकि ये कभी भी अपना विकेट फेंक सकते हैं और ख़ासकर वहाब रियाज अगर ख़तरनाक फॉर्म में होते हैं तो लेफ़्ट हैंडर्स को तो वैसे भी वो ज़्यादा अपने सामने टिकने देते नहीं हैं, ठीक है। दूसरा मुजीब अगर खेलते हैं तो तो और भी ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो जाने वाला है शान मसूद और राइली रोज़ू के लिए, ठीक है। तो अभी के लिए मैं शान मसूद को नहीं पिक कर रहा हूँ अपनी Team में, ठीक है। नेक्स्ट आपको दिख रहे हैं अनवर अली, जो कि बहुत ही शानदार फॉर्म में हैं, विकेट टेकर हैं, बैटिंग से भी रन बना सकते हैं और टी ट्वेंटी में ऐसे प्लेयर्स को बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो अनवर अली को मैं लेके चलूँगा अपनी Team में, मेरे हिसाब से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आपको दिख रहे हैं उसामा मीर, एहसानुल्लाह एंड अफरीदी। अब इन तीन में से आप सिर्फ एक को ही पिक, सॉरी दो को पिक कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए एहसानुल्लाह को तो मैं बिल्कुल ड्रॉप नहीं करूंगा और मुझे लगता है कोई ड्रॉप नहीं करेगा। सिलेक्शन परसेंटेज भी बहुत हाई है, बंदा हर मैच में एक दो विकेट एक दो विकेट निकाल ही रहा है। तो I think आपको अगर देखिए ये फेल होते भी हैं तो नाइन्टी परसेंट से अबव जनता के पास है, तो एज सच आपको कोई खास लॉस होने नहीं वाला। बट अगर ये चल गया और आपने नहीं लिया तो आप पक्का मैच हार, पक्का आप फैंटेसी में हारेंगे, ठीक है। तो इनको हम पिक करके चलेंगे। नेक्स्ट आपके पास हैं अफरीदी एंड उसामा मीर। देखिए अगर मुल्तान सेकंड बॉलिंग करेगा, ठीक है, तो तो आप मीर को पिक कर सकते हैं, लेकिन अगर मुल्तान पहले बॉलिंग करता है, ठीक है, तो आपको अफरीदी को ही पिक करना है। अभी के लिए मैं मान के चल रहा हूँ कि मुल्तान फर्स्ट इनिंग्स में बॉलिंग करेगा, that means पहले बैटिंग करेंगे Peshawar Zalmi, ठीक है। तो इसलिए मैं अफरीदी को पिक कर रहा हूँ। अगर ऐसा होता है कि मुल्तान सेकंड बॉलिंग करेगा तो मैं मीर को पिक करूँगा अफरीदी की जगह, ठीक है। तो अभी के लिए जो मेरी Team दिख रही है वो कुछ इस तरीके से है। थोड़ा सा रिस्की Team लग रही है, जैसा कि मैंने कहा। अगर आपको लगता है कि सैम आयूब नहीं चलेंगे तो आप उनको ड्रॉप करके उनकी जगह किसी भी एक बैट्समैन को पिक कर सकते हैं। आप शान मसूद को पिक कर सकते हैं, आप राइली रोज़ू को पिक कर सकते हैं। एक प्लेयर के बारे में मैं आपको बताना भूल गया, जो कि है मोहम्मद हारिस, ठीक है। अब मोहम्मद हारिस देखिए कैसे हैं कि ये आएंगे वन डाउन पे, ठीक है, लेकिन प्रॉब्लम इनके साथ क्या है कि ये हिटर हैं। अगर ये ओपनिंग पे आते हैं तो तो पाँच छः ओवर में देखिए क्या रहता है कि जो सर्कल के बाहर प्लेयर्स होते हैं वो कम होते हैं, तो ये हिट कर लेते हैं, कई बार मिस हिट भी चौक के चले जाते हैं तो आपको पॉइंट्स दे जाते हैं। बट because ये अब वन डाउन आएंगे, या हो सकता है वन डाउन भी ना आए, उससे भी नीचे आए अगर विकेट देर में गिरे तो, ठीक है, तो इसलिए, और विकेट कीपरिंग अब ये कर नहीं रहे हैं, ठीक है, तो विकेट कीपिंग के पॉइंट्स भी नहीं देखे जाएंगे, तो इनको पिक करना थोड़ा रिस्की हो सकता है। और फ्लिप साइड ये है कि अगर ये चल गए तो बहुत तेज़ी से रन बनाते हैं, आपको ठीक ठाक पॉइंट्स देके जा भी सकते हैं। तो ये भी आपकी चॉइस होगी आपको क्या करना है, ठीक है। मैं हारिस को नहीं पिक कर रहा हूँ। तो मेरी Team कुछ इस तरीके से है। अब आती है कैप्टन वाइस कैप्टनसी की बात, ठीक है। तो देखिए मेरे कैप्टन जो रहेंगे वो रहेंगे रिजवान और बाबर में से कोई एक, ठीक है। इन दोनों में से मैं किसी एक को ही कैप्टन बनाऊंगा अपनी Team का। अभी के लिए मैं रिजवान को अपना कैप्टन बना रहा हूँ, ठीक है, और मैं वाइस कैप्टन बना रहा हूँ बाबर आजम को। अगर आपको लगता है कि वहाब रियाज आज विकेट्स लेके जाएंगे या एहसानुल्लाह आज विकेट्स लेके जाएंगे तो आप इनको भी वाइस कैप्टन बना सकते हैं, ये अच्छी चॉइस है, ठीक है। या फिर कॉलर कैडमोर भी अच्छी चॉइस है, सैम आयूब जिस फॉर्म में है वो भी अच्छी चॉइस है, ठीक है। बट मैं सेफ जा रहा हूँ और मैं कैप्टन रिजवान को बना रहा हूँ और बाबर आजम को वाइस कैप्टन, ठीक है। तो मेरी Team कुछ इस तरीके से दिख रही है अभी के लिए। बाकी लाइनअप्स आने के बाद देखते हैं क्या चेंजेस होते हैं, उसके अकॉर्डिंग हम भी चेंजेस करेंगे, ठीक है। तो अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल से अभी तक नहीं जुड़े हैं तो प्लीज़ फ़ौरन जुड़ जाएं। उसका डिस्क्रिप्शन वीडियो के उसका जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया गया है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, आपको बेल आइकन के जस्ट बराबर में सब्सक्राइब लिखा हुआ दिखाई देगा, एग्जैक्टली यहाँ पर उससे प्रेस करें और फिर उसे प्रेस करने के बाद आप बेल आइकन पे जाके नोटिफिकेशंस को ऑल कर दें। इससे सारे वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको टाइमली मिल जाएगी, ठीक है। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। जय हिंद।